हलो दोस्तों देखिए आज हम यह फ्लार टोटोरिल लाए हैं आप लोग लिए यह डीजाइन कैसा लग रहा कॉमेंट करके बताईएगा पसंद आए लाइकन सेर कीजिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस तो चली बनाना सुरू करते हैं तो बनाने के लिए हम नॉट लगाएंगे फिर एक दो तीन चार पांच फाइचेन करेंगे पहले वाली मिलिए कि हम ऐसे ज्वाइन करेंगे तो दो चेन और एक चेन एक्स्टा कर ले रहे हैं यानि तीन चेन करेंगे फिर फंदे लेंगे हम डबल क्रोशे इस में बनाएंगे एक दो हुआ एक चेन फिर करेंगे फिर एक और डबल क्रोशे बनाएंगे फिर एक चेन करेंगे फिर एक और डबल क्रोशे बनाएंगे तो ऐसे हम राउन में पूरा एट डबल क्रोशे बनाएंगे और मिडिल मिडिल में वन वन चेन करेंग और यह बांद के कट करके निकाल लेंगे हम और इसे बैक सेड़ ऐसे लगा लेंगे देखें उसके बाद से हम यह कलर लेंगे और इसे बांद के जो चेन की है इसमें अब हमें बनाना है तो इसे बांद लेंगे एक दो चेन फंदे लेंगे डबल क्रोश्य बनाएंगे एक पास दो डबल क्रोश्य बना लेंगे फिर एक दो दो चेन करेंगे फंदे लेंगे फिर इसके बगल में यहां पर भी एक एक दो दो डबल क्रोश्य और दो चेन हरसे पर हमें दो डबल करोशी एक पास बनाना adalah se का यू दो चेन करणा है जो डबल क्रोशे बनानाय कि दो चीन करना यू दों डबल двух तो कि राउंड में ऐसे बनानी के बाद से पहले में लिए कि हम ऐसे जैंट करेंगे और यह भी कट करके यहां निकाल लेंगे और इसे भी बैक सेट हम लगा दे रहे हैं इसके बाद से हम यह कलर लेंगे आट लगाएंगे जो दो दो चीन कीए हैं इसमें अब हम बनाएंगे बांध के दो दो चीन फंदे लेंगे डबल क्रोशय हमें बनाना है एक एक दो हुआ तीन चार पांच एक छै शीक्स डबल क्रोशय हम एक जगा बना लेंगे फंदे लेंगे फिर इसमें भी हम शीक्स डबल क्रोशय बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छै ह peng जग दर हीख याहां पर भी एक हैं दो है कि जार अपांच एक शै शीक्स डबल क्रोशय यहां डियां बहुत है तो जितना है सब में हम सिख-इख विश्यफ बना कम्प्लीट करते हैं इसंट पूरे राумड में हम सिख-इख क्रोशש बना कम्प्लीट किये फिर पहले वाले में लिएगे हम ऐसे जोइन करेंगे और ये कट करके निकाल लेते हैं तो इसके बाद से हम ये कलर लेंगे अनकी एक से दूसरे जाने का जो बीच वाला जगह है यहाँ पर अब हमें बनाना है तो ऐसे बांध के तो फंदे लेंगे डबल क्रोशे बनाएंगे तो एक एक दो तीन चार पांच छै शिक्स डबल क्रोशे यहाँ भी बना लिएं तो इसमें एक दो तीन तीन छोड़के यहाँ पर ऐसे जोइन्ट कर लेंगे फंदे लेंगे फिर इसमें हम six double crochet बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे six double crochet यहाँ में बना लिए फिर इसमें एक दो तीन तीन छोड़ के यहाँ पर ऐसे ज्रेंट करेंगे फंदे लेंगे फिर यहाँ पर हम six double crochet बना लेंगे एक दो तीन चार पांच छे फिर इसमें एक दो तीन थ्री थ्री छोड़ छोड़ के ऐसे ज्रेंट कर लेना है दे लेके फिर यह बनाना है तो पूरे राउंड कम्प्लीट कर लेंगे तो देखिए हमने चारतरब से यह बना लिया अब फिर ही वीडियो में हम यहाँ पर ज्रेंट करेंगे और यह पहले वाले में हम ऐसे ज्रेंट करके यह कट करके निकाल लेते हैं तो देखिए यह डिजयन कैसा लग रहा कॉमेंट करके बताईएगा पसंद आए लाइकन सेर किजिएगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस किजिएगा कि हम और भी डिजयन लेके आए तो आप लोग के पास मिले वीडियो देखने के तेंगी